नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है अट्ठाईस जून शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। जनता को खुश करने की बड़ी तैयारी, अधिकारियों संग बैठक कर सकते हैं PM Modi. Paper leak mafia Hanuman ने उगले राज, एसओजी को बताया कैसे करता था डील। आरबीएससी ने की पूरक परीक्षा और मुख्य परीक्षा के आवेदन की तिथियां घोषित। लोकसभा को सोमवार एक जुलाई तक के लिए स्थगित। पुलिस को आशंका, राजस्थान में वर्ष 2022 की थर्ड ग्रेड शिक्षक भर्ती का पर्चा था लीक। और अब खबरें विस्तार से सुनिए। प्रधानमंत्री narendra modi इस सप्ताह ही अपने आला अफसरों के साथ बड़ी बैठक करके जनहित के कार्यों की समीक्षा कर सकते हैं। लोकसभा चुनाव के परिणाम आने से पहले ही पीएम मोदी ने अधिकारियों को पहले 100 दिन का एजेंडा तैयार करने का काम सौंपा था। अब बारी है सरकार को काम करके दिखाने की। अधिकारियों के साथ बैठक में जनहित की योजनाओं और आखिरी व्यक्ति तक योजनाओं को पहुंचाने को लेकर चर्चा हो सकती है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार प्रधानमंत्री मोदी विभागवार भी 125 दिनों की एजेंडे की समीक्षा कर सकते हैं। इसमें अंत्योदय के सिद्धांत पर विशेष तौर पर ध्यान दिया जा सकता है। राजस्थान में पेपर लीक केस के गिरफ्तार किए गए हनुमान मीणा ने जांच एजेंसी एसओजी की पूछताछ में चौंकाने वाला बड़ा बयान खुलासा किया है। हनुमान ने एसओजी को बताया कि वह पाँच साल में तेरह विभागों की भर्तियों में डमी अभ्यर्थी बिठा चुका है। वह तीन से सात लाख रुपए लेकर अब तक सौ से ज़्यादा लोगों को नौकरी लगवा चुका है। उसने टोंक और सवाई माधोपुर में अपनी गैंग बना रखी है। उसके सभी डमी अभ्यर्थी पाली, जालोर और जोधपुर के रहने वाले हैं। डमी अभ्यर्थी बिठाकर पास कराए गए कई लोग आज भी नौकरी कर रहे हैं। वह अपने परिवार और परिचितों के सत्ताईस लोगों को भी नौकरी लगवा चुका है। टोंक जिले का रहने वाला हनुमान मीणा हाल ही शस्त्र से गिरफ्तार किया गया था। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने पूरक परीक्षा 2024, मुख्य परीक्षा 2025 एवं इनके लिए आवेदनों की तिथियां घोषित कर दी हैं। बोर्ड की सप्लीमेंट्री परीक्षा के प्रैक्टिकल 25 जुलाई एवं सैद्धांतिक परीक्षा 1 अगस्त से शुरू होगी। इसी तरह बोर्ड मुख्य परीक्षा 2025 के तहत सीनियर सेकेंडरी की परीक्षा 20 फरवरी एवं सेकेंडरी परीक्षा 27 फरवरी से आयोजित करेगा। इनके आवेदन की तिथियां भी निर्धारित कर दी गई हैं। संसद सत्र का शुक्रवार को पांचवा दिन है। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर आज से चर्चा की शुरुआत हुई, लेकिन कार्यवाही शुरू होने के 15 मिनट में ही सदन 12 बजे तक स्थगित कर दिया गया। हालांकि कार्यवाही दोबारा शुरू होने पर विपक्ष ने एक बार फिर हंगामा कर दिया, जिसके बाद लोकसभा को सोमवार 1 जुलाई तक के लिए स्थगित कर दिया गया है।
डमी अभ्यर्थियों के जरिए कई सरकारी विभागों नौकरियां हासिल करने के मामले में बड़ा खुलासा हुआ है। पुलिस को आशंका है कि वर्ष 2022 में हुई तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती परीक्षा का पर्चा लीक हुआ था। अगले 24 घंटे में इसे लेकर पुलिस मामला दर्ज कर सकती है। यही नहीं, इस सिलसिले में स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप जल्द ही बांसवाड़ा पहुंच सकता है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार पुलिस सूत्रों ने बताया कि वर्ष 2022 में प्रदेश में इक्कीस हजार तृतीय श्रेणी शिक्षक पदों के लिए भर्ती निकाली थी। परीक्षा के कुछ सेंटर बांसवाड़ा में भी बनाए गए थे। पेपर बांसवाड़ा शहर के एक केंद्र से आउट हुआ, ऐसा मानकर पुलिस जांच कर रही है। पुलिस को मिले इनपुट के बाद कुछ लोगों से पुलिस ने पूछताछ की तो कुछ हाथ नहीं लगा। पुलिस टीम ने शहर में दो जगहों पर छापा मार कार्रवाई की तो कई तथ्य सामने आए। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर शुक्रवार सुबह हुए हादसे में एक शख्स की मौत हो गई तो पांच घायल हो गए। टर्मिनल एक की छत गिरने से हुए हादसे के बाद सियासत भी तेज हो गई है। congress और भाजपा ने एक दूसरे पर आरोप लगाने शुरू कर दिए हैं। congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने हादसे के लिए भ्रष्टाचार को जिम्मेदार ठहराया है तो मोदी सरकार ने यह कहकर जवाब दिया कि जो हिस्सा गिरा है वह 2009 में बना था। महाराष्ट्र राज्य सहकारी बैंक में हुए कथित पच्चीस हजार के घोटाले के मामले में ईडी और मुंबई पुलिस आमने सामने आई है। कोर्ट में मुंबई पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा द्वारा मामले की क्लोजर रिपोर्ट फाइल की गई थी। वहीं ईडी ने इसका विरोध किया है और हस्तक्षेप अर्जी फाइल कर दी है। मुंबई पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा ने मूल प्राथमिकी दर्ज की थी और मौजूदा उप मुख्यमंत्री अजित पवार को बतौर आरोपी नामजद किया था, लेकिन बाद में ईओडब्ल्यू ने कहा कि शीर्ष सहकारी बैंक को कथित घोटाले से कोई नुकसान नहीं हुआ। राजस्थान पुलिस अकादमी में फर्जी सब इंस्पेक्टर बनकर ट्रेनिंग करने वाली मोना के घर पर गुरुवार देर रात जयपुर शास्त्री नगर थाना पुलिस ने सर्च किया। इस दौरान मोना के घर से पुलिस की वर्दियां, इंटरनल एग्जाम के पेपर और सात लाख रुपए समेत अन्य सामान मिला है। डीएसपी राशि डूडी डोगरा ने बताया, फर्जी सब इंस्पेक्टर बनकर आरपीए में ट्रेनिंग करने वाली मोना बुगालिया उर्फ मूली के खिलाफ कार्रवाई की गई है। कोर्ट की ओर से गुरुवार देर शाम सर्च वारंट मिला। इसके बाद रात नौ बजे शास्त्री नगर जयपुर के मेजर शैतान सिंह कॉलोनी स्थित किराए के कमरे पर सर्च किया गया। राजस्थान के खान सचिव आनंदी ने कहा है कि प्रदेश में मिनरल एक्सप्लोरेशन कार्य में जुटी केंद्र व राज्य की संस्थाओं से परस्पर समन्वय व सहयोग से खनिज खोज कार्य को गति दी जावे। उन्होंने कहा कि मेजर और माइनर खनिज प्लाटों की नीलामी में राजस्थान देश के अग्रणी प्रदेशों में शुमार हो गया है। उन्होंने एनएमईटी के माध्यम से अधिक से अधिक एक्सप्लोरेशन कार्य चलाने को कहा।
ताकि प्रदेश में खनिज खोज कार्य में और अधिक तेजी आ सके। अब तक पंद्रह ब्लॉकों की नीलामी सफल रही है। राजस्थान के मेवात इलाके में साइबर फ्रॉड करने वाले अपराधियों के खिलाफ लगातार शिकंजा कसता जा रहा है। इसमें लिप्त अपराधियों की संपत्ति का ब्यौरा एकत्रित किया जा रहा है, जिससे उनकी प्रॉपर्टी को जब्त करने की कार्रवाई की जा सके। इस संबंध में अलवर पुलिस अधीक्षक आनंद शर्मा ने बताया कि जिस तरीके से भरतपुर में ऑपरेशन एंटीवायरस चल रहा है, इस पैटर्न पर यह ऑपरेशन अलवर में चल रहा है। आईजी भरतपुर और जयपुर द्वारा मेवात के पुलिस अधीक्षकों की बैठक ली गई, जिसमें एक खाका तैयार किया गया कि किस तरीके से साइबर फ्रॉड करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा सके। अजमेर जिला पुलिस की स्पेशल टीम और गेगल थाना पुलिस ने नकबजनी की वारदात करने वाली अंतर्राज्यीय गैंग का खुलासा किया है। पुलिस ने इस मामले में गैंग के सरगना चित्तौड़गढ़ निवासी ईश्वर सहित सात बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। उनके पास दो लाख बाईस हजार के सोने के जेवर, छह किलो पाँच सौ पचास ग्राम चांदी के जेवर और अन्य सामान जब्त किया गया है। प्री मानसून की बरसात में धौलपुर में पानी पानी कर दिया। कई स्थानों पर रात तक गंदा पानी नहीं निकला। नगर परिषद की सफाई व्यवस्था की पोल न्यायालय परिसर इलाके में खुल गई। जिला न्यायालय परिसर जलमग्न नजर आया। यहाँ अधिकांश कोर्ट कक्षों में बारिश का पानी भरा हुआ है। हाल ये था कि कोर्ट कर्मचारियों को फाइलों को पानी से बचाने के लिए खासी मशक्कत करनी पड़ी। जयपुर के न्यू सांगानेर रोड पर अवैध अतिक्रमण के खिलाफ जयपुर विकास प्राधिकरण की कार्रवाई तीसरे दिन भी जारी है। शुक्रवार को जेडीए की ओर से सांगानेर से विधानसभा चुनाव में congress प्रत्याशी रहे पुष्पेंद्र भारद्वाज के ऑफिस से अतिक्रमण हटाया गया। जमीन घोटाला मामले में झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को झारखंड हाईकोर्ट ने शुक्रवार को जमानत दे दी है। सोरेन के खिलाफ बगड़ाई अंचल की 8.46 एकड़ की जमीन के घोटाले और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी की ओर से 30 मार्च को चार्जशीट दाखिल की गई थी। सोरेन को 31 जनवरी की रात गिरफ्तार किया गया था, तब से वे हिरासत में हैं। अठारहवीं लोकसभा के लिए ओम बिरला को अध्यक्ष बनाया गया है। स्पीकर के बाद अब उपसभापति की बारी है। पिछली लोकसभा में यह पद रिक्त था। इस चुनाव में विपक्षी गठबंधन को 2019 की तुलना में शानदार जीत मिली है। इस वजह से सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच यह विवाद का विषय बन गया है। अब विपक्ष को एनडीए डिप्टी स्पीकर का पद भी नहीं दिया जा रहा है।
राजस्थान में आज परिवहन विभाग से जुड़े कार्मिकों के कार्य बहिष्कार के चलते कामकाज प्रभावित हो रहा है। प्रदेश भर के जिला परिवहन कार्यालयों और प्रादेशिक परिवहन कार्यालयों में कामकाज नहीं हो पा रहा है। राजस्थान परिवहन निरीक्षक संघ और परिवहन विभागीय मंत्रालय कर्मचारी संगठन ने कार्य बहिष्कार किया है। परिवहन निरीक्षक संघ के अध्यक्ष राजेश चौधरी ने बताया कि चूरू में परिवहन निरीक्षक सुरेश बिश्नोई से मारपीट करने वाले आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं होने तक कार्य बहिष्कार जारी रहेगा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।